गीता मैराथन। इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से। 27 दिसंबर तक।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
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 जय गोपी जन वल्लभ जय गिरिवरधारी।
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 जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यमुना तीरा बनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव कुंज बिहारी।
जय गोपी जन वल्लभ जय गिरिवरधारी।
जय गोपी जन वल्लभ
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे।
ॐ अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामीति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः।
श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो दूसरे अध्याय में गीता के सार में भगवान ने अर्जुन को बुद्धियोग के बारे में शिक्षा प्रदान की। संक्षेप में हमने कल चर्चा किया कि बुद्धियोग के माध्यम से हम अपने कर्मों को शुद्ध कर सकते हैं, हम अपने जीवन को भगवान के चरणों में समर्पित कर सकते हैं। उसके लिए हमें अपने बुद्धि योग का प्रयोग करना चाहिए। और बुद्धि कैसी, बुद्धि योग कैसा, शास्त्रों के अनुमोदित। वास्तव में शास्त्र हमें बुद्धि योग प्रदान करते हैं कि एक व्यक्ति को अपने जीवन में किस तरह की बुद्धि रखनी चाहिए। अगर व्यक्ति की बुद्धि शास्त्रों के अनुसार कार्य करती है तो अवश्य मनुष्य अपने जीवन में धर्म प्राणायता को अपनाता है। और अगर हमारी बुद्धि शास्त्रों के विरुद्ध कार्य करती है तो हम अधर्म के मार्ग पर चलते हैं। और भगवत गीता की ये चेतावनी भी है, हमें कुरुक्षेत्र के युद्ध से ये भी शिक्षा मिलती है कि अगर हम बुद्धियों का सही से इस्तेमाल नहीं करेंगे, अधर्म के मार्ग पर चलेंगे तो विनाश निश्चित है। जैसे कुरुक्षेत्र के युद्ध मैदान में कौरवों का विनाश हुआ, दुर्योधन को सद्बुद्धि देने के लिए बहुत लोगों ने प्रयास किया, स्वयं भगवान ने यह प्रयास किया कि दुर्योधन को ये समझ आ जाए कि उसका वास्तविक कर्म क्या है। भीष्म पितामह ने प्रयास किया दुर्योधन को बहुत समझाने का। द्रोणाचार्य जो उसके गुरु थे उन्होंने समझाने का प्रयास किया। उनके कुल गुरु कृपाचार्य, उन्होंने दुर्योधन को समझाने का प्रयास किया। लेकिन दुर्योधन की जो बुद्धि थी वो कुबुद्धि हो चुकी थी, उसने किसी की बात नहीं मानी और अंत में सारे कौरव वंश का विनाश हुआ।
तो इस प्रकार से शास्त्र हमें ये शिक्षा प्रदान करते हैं कि व्यक्ति को वास्तविक बुद्धि रखनी चाहिए, सात्विक बुद्धि रखनी चाहिए। अगर हम सात्विक बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे, सात्विक बुद्धि रखेंगे, तो हम धर्म के पथ पर चलते रहेंगे और साथ ही साथ अपने जीवन को धीरे धीरे इन भौतिक विषयों से ऊपर उठाते हुए भगवान के श्री चरणों की तरफ ले जाएंगे। वास्तविकता इसी में ही है। इस भौतिक संसार में हम अल्प समय के लिए आए हैं, कुछ समय के लिए आए हैं, और उसके बावजूद ये मन और इंद्रियां हमें परेशान करती हैं। तो भगवान ने यही हमें शिक्षा प्रदान की है कि बुद्धिमान व्यक्ति को अपने मन और इंद्रियों पर संयम रखने का प्रयास करना चाहिए, जिसके माध्यम से हम अगर अपने मन और इंद्रियों पर संयम रखेंगे तो हम बुद्धियों के माध्यम से भगवान की भक्ति की तरफ अग्रसर हो सकेंगे। तो बुद्धि योग की बात सुनने के बाद ये जो तीसरा अध्याय है इसका नाम है कर्मयोग, और इसमें श्लोक हैं 43। 43 श्लोकों में भगवान ने अर्जुन को कर्मयोग के विषय में समझाने का प्रयास किया। तो संक्षेप में इसका हम चर्चा करते हैं। तो अर्जुन ने जब सुना तो अर्जुन ने भगवान से ये प्रश्न किया, हे मधुसूदन। मधुसूदन भगवान को इसलिए कहा जाता है कि भगवान ने मधु नामक दैत्य का वध किया था, तब से भगवान कृष्ण का एक नाम मधुसूदन भी है। तो अर्जुन ने कहा कि आप अगर बुद्धि को मन से श्रेष्ठ समझते हैं तो मुझे युद्ध करने के लिए क्यों कह रहे हैं? क्यों आप मुझे कह रहे हैं कि मुझे युद्ध करना चाहिए? तो भगवान ने अर्जुन को ये समझाने का प्रयास किया। तो तीसरे और नौवें श्लोक के बीच निष्काम कर्मयोग के विषय में भगवान ने समझाने का प्रयास किया और भगवान ने अर्जुन को ये भी समझाया कि अर्जुन, तुम्हारे लिए केवल कर्मयोग सबसे उत्तम है, तुम्हारे लिए ज्ञान योग उत्तम नहीं है। क्योंकि अर्जुन पहले कह चुके हैं, दूसरे अध्याय में इस बात को कह चुके थे। अर्जुन ने कहा कि भगवान, हे कृष्णा, मुझे ऐसा लगता है कि इस युद्ध को करने से अच्छा है कि मैं जंगल चला जाऊं, अपने संबंधियों को, अपने मित्रों को, अपने गुरुजनों को मारने से अच्छा है मैं जंगल चला जाऊं, मैं संन्यास ले लूं, मैं भीख मांग करके अपना जीवन चलाऊं, लेकिन मैं युद्ध नहीं करूं। ये ज्ञान योग की बात है। लेकिन भगवान ने कहा, अर्जुन तुम क्षत्रिय हो और क्षत्रिय का धर्म क्या है? रक्षा करना।
तुम्हारा धर्म है रक्षा करना, धर्म की रक्षा करना। तुम धर्म युद्ध में खड़े हो, इसलिए तुम्हारे लिए ज्ञान योग श्रेष्ठ नहीं है, तुम्हारे लिए कर्म योग श्रेष्ठ है। तो ये भगवान ने समझाया। भगवान ने समझाया कि दो प्रकार के व्यक्ति होते हैं, एक होता है कर्मयोगी और एक होता है ज्ञान योगी। जो कर्मयोगी है, जैसे कि हमने पहले भी चर्चा किया दूसरे अध्याय में, कि जो कर्मयोगी है वो कर्म करता है, प्रकृति के अनुसार जो भी निर्देश हमें मिलते हैं या शास्त्रों में जो हमें निर्देश मिलते हैं, कर्मयोगी वो अपना कर्म करता है। और जो ज्ञान योगी है वो ज्ञान के अनुसार कर्म का त्याग करता है। तो इस प्रकार से भगवान ने बताया कि दो प्रकार के व्यक्ति हैं, कर्मयोगी और ज्ञान योगी। तो अर्जुन ने जब संन्यास लेने की बात की तो भगवान ने अर्जुन को ये भी समझाया कि परिपक्व अवस्था से पहले संन्यास की संस्तुति नहीं की गई है। जब तक हम पूरी रूप से परिपक्व ना हो जाएं तब तक संन्यास नहीं लेना चाहिए। और फिर भगवान अर्जुन को बताने लगे यज्ञ के विषय में कि जो यज्ञ है, व्यक्ति को अपने जीवन में यज्ञ करना चाहिए। इस प्रकार से यज्ञ के माध्यम से हम मनुष्य और देवताओं के बीच सहयोग बढ़ा सकते हैं और अपने जीवन को शांतिपूर्वक बिता सकते हैं। 10वें से लेकर के 16वें अध्याय के बीच भगवान ने अर्जुन को धीरे धीरे ये बताया कि कर्म कांड से कर्म योग ज़्यादा उत्तम है। भगवान ने ये बताया कि आज समाज में लोग, पहले लोग यज्ञ किया करते थे, जिसमें हमें यज्ञ करने के लिए शुद्ध ब्राह्मणों की आवश्यकता पड़ती थी, शुद्ध सामग्रियों की आवश्यकता पड़ती थी, हमें शुद्ध सामग्रियाँ चाहिए होती थी, शुद्ध स्थान चाहिए होता था, तब हम यज्ञ का अनुष्ठान कर पाते थे और यज्ञ को शुद्ध रूप से हम कर पाते थे। लेकिन आज इस कलयुग में हमें इन चीज़ों का अभाव है, इसलिए कलयुग में यज्ञ की संस्तुति नहीं की गई है। कलयुग में संकीर्तन यज्ञ की संस्तुति की गई है कि कलयुग में हमें संकीर्तन यज्ञ करना चाहिए, जिसके माध्यम से, संकीर्तन यज्ञ के माध्यम से हम अपने जीवन को आनंदमय बना सकते हैं। तो <clears throat> भगवान ने ये बताया कि यज्ञ के बिना जीवन जो है वो पापपूर्ण बनता है। जो व्यक्ति आत्म साक्षात्कार प्राप्त व्यक्ति है वो उसको वो आत्म साक्षात्कार व्यक्ति जो है वो हमेशा अपने कर्मों में, अपने कार्य में आसक्त नहीं होता, वो इस भौतिक संसार से आसक्त नहीं होता, भौतिक संसार की वस्तुओं से कभी आसक्त नहीं होता। इसलिए भगवान ने उदाहरण दिया राजा जनक का। राजा जनक मिथिला के राजा थे और उन्होंने अपने जीवन के उदाहरण से ये बताया कि एक राजा को किस प्रकार से कार्य करना चाहिए। तो भगवान ने श्लोक अर्जुन को बताया, यद्यत् चरति श्रेष्ठा तत्तद् देवे तरो जना, कि हमारे जीवन में जैसे जैसे हमारे बुजुर्ग, हमारे बड़े कार्य करते हैं तो जो छोटे लोग होते हैं उस प्रकार से उनको फॉलो करते हैं। अगर हमारे जीवन में हमारे बुजुर्ग धर्म के रास्ते पर चलें, हमारे जो वृद्ध लोग हैं या हमारे जो गुरुजन हैं, हमारे जो शिक्षक हैं, वो अगर सही रास्ते पर चलें तो आने वाली पीढ़ियां भी अपने आप को धर्मपरायण बना सकती हैं। तो ये एक शिक्षा है। ये हमारे जो आचार्यगण हैं, जो श्रेष्ठ लोग हैं, भगवान यही अर्जुन को सिखा रहे हैं कि यद्यत् चरति श्रेष्ठा तत्तदेवे तरो जना, जैसे जैसे बड़े लोग कार्य करते हैं, छोटे लोग उनको फॉलो करते हैं। राजा जनक ने ये संदेश दिया कि मेरे जीवन में सबसे बड़ा महत्व भगवान की कथा है। मुझे मेरे महल से कोई आसक्ति नहीं है, अगर महल में आग लगती है लग जाए। तो ये बहुत बड़ी शिक्षा है। ऐसे अनेकों कहानियां हैं जो हमें शिक्षा देती हैं कि जिस व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार हो चुका है वो किस प्रकार से अपना जीवन व्यतीत करता है। तो भगवान अर्जुन को इस तरह से शिक्षा दे रहे हैं। और आगे 17 से लेकर के 35 श्लोकों के बीच भगवान ने अर्जुन को ये समझाने का प्रयास किया कि जो कर्मयोगी है वो कैसे अनासक्त रह करके कर्म करता है। जो अहंकारी व्यक्ति होता है, जिसको अपने कर्म के ऊपर अहंकार होता है, उसकी बुद्धि का नाश हो जाता है। इसलिए वो हमेशा कर्म को सही तरीके से नहीं कर पाता और क्या करता है, स्वयं को कर्ता मान बैठता है कि इस दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ यहाँ हो रहा है, मेरे समाज में जो कुछ हो रहा है, मेरे परिवार में जो कुछ हो रहा है, ये सब मैं कर रहा हूँ, ये सब मैं करता हूँ। प्रकृति क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वशः। अपने आप को करता अहंकारी व्यक्ति मूर्खता बस अपने आप को कर्ता मान बैठता है। वो सोचता है सब कुछ मैं कर रहा हूँ, ये सब कुछ मेरे द्वारा हो रहा है, ये जितना मेरा साम्राज्य है ये मेरे द्वारा चल रहा है। ये व्यक्ति की बहुत बड़ी मूर्खता है। हम आज देखते हैं हम समाज में देखते हैं भगवान ने हमें इतना सुंदर शरीर प्रदान किया है, उसके साथ साथ इस शरीर के अंदर कई प्रकार के हमारी व्यवस्थाएं भगवान ने कर रखी हैं। हमें सुंदर आंखें प्रदान कर रखी हैं जिससे हम इस प्रकृति को देख सकें। सुनने के लिए भगवान ने हमें कान प्रदान किए हुए हैं, सोचने के लिए भगवान ने दिमाग दिया है, कार्य करने के लिए हाथ पांव दिए हैं। इस मशीन को भगवान ने बड़े सुंदर तरीके से डिज़ाइन किया है ताकि हम इस समाज में रहते हुए, इस मनुष्य शरीर में रहते हुए अपने जीवन के लक्ष्य को समझें। शास्त्र के अनुसार ये जो भौतिक समाज है, ये जो भौतिक संसार है, ये एक जेल के समान है। हम इस जेल में डाले गए हैं। हम कैसे अनुभव कर सकते हैं इस बात को कि हम जेल में डाले गए हैं? क्योंकि इस संसार में केवल दुख ही दुख है। ये दुखों से भरपूर है, दुखों से भरपूर ये संसार है। और उसके बाद जीव अपने जीवन में कई प्रकार के कष्ट सहन करता हुआ, ये दुखालयम अशाश्वतम इसको कहा गया है, कई प्रकार के कष्टों को सहन करता हुआ अंत में इस शरीर की मृत्यु हो जाती है। तो इसलिए जो आत्म साक्षात्कार व्यक्ति है वो इस संसार में रहते हुए भी, एक बड़ा सुंदर उदाहरण दिया गया है कि जो कमल का फूल है वो कीचड़ में रहता है लेकिन दूरी बना के रखता है, कीचड़ से कभी प्रभावित नहीं होता। उसी प्रकार से जो आत्म साक्षात्कार प्राप्त व्यक्ति है वो इस भौतिक समाज में रहते हुए भी, भौतिक संसार में रहते हुए भी यहाँ इनसे विचलित नहीं होता, इनसे प्रभावित नहीं होता और अपने जीवन को भगवान के चरणों में समर्पित करके स्थिर बुद्धि से भगवान की प्रेमा भक्ति करता है। तो भगवान अर्जुन को इस बात को समझा रहे हैं कि व्यक्ति को अपनी कामनाओं पर विजय पानी चाहिए। ये जो कामनाएं हैं ये सबसे बड़ा हमारे भौतिक बंधन का कारण है। इसलिए हमें ये प्रयास करना चाहिए कि हम अपनी इंद्रियों पर संयम रखें, क्योंकि इंद्रियां हमें परेशान करती हैं। इन इंद्रियों की जो लगाम है वो मन के हाथों में है। मन इन लगामों को खींचता है और इंद्रियां चलती हैं। इस प्रकार से हम बुद्धि के माध्यम से मन को समझाएं, मन के माध्यम से इंद्रियों पर नियंत्रण करें, तो हम अपने जीवन को सुखमय और आनंदमय व्यतीत कर सकते हैं। इंद्रियों पर नियंत्रण करने के लिए हमने पहले भी चर्चा किया कि बुद्धि योग को बढ़ाना होगा। शास्त्र अनुमोदित बुद्धि हमें प्राप्त करनी होगी, जिसके माध्यम से हम इन इंद्रियों पर नियंत्रण कर सकते हैं। एक बड़ी सुंदर और सरल कथा है।
कैसे हम इंद्रियों पर नियंत्रण कर सकते हैं? एक बार एक धनी व्यक्ति था। उस धनी व्यक्ति ने एक अनाउंसमेंट करवाया अपनी प्रजा में, अपने इर्द गिर्द। उसके पास एक बकरी थी। उसने कहा कि मेरे पास एक बकरी है, जो व्यक्ति इस बकरी को भरपूर घास खिलाएगा, इस बकरी को संतुष्ट कर देगा, उसको मैं मन चाहा इनाम दूंगा और जो कुछ भी मांगेगा उसको मैं दूंगा। जब कुछ लोगों ने इस बात को सुना कि ये कैसा धनी व्यक्ति है और किस प्रकार की इसने शर्त रखी है। शर्त क्या है? खाली एक बकरी को पेट पालना है, एक बकरी का पेट भरना है और उसके बदले में वो कुछ भी दे सकता है। एक व्यक्ति आया और उसने कहा, सेठ जी आप अपनी बकरी को मुझे दीजिए, आपकी शर्त के अनुसार मैं आपकी बकरी को भरपूर घास खिलाऊंगा। उसने कहा ठीक है, हाँ ये बकरी बंधी आप ले जाओ। वो व्यक्ति उस बकरी को ले गया और ले जा करके उसने उस बकरी को बहुत सुंदर मुलायम घास में ले जा करके बांध दिया और वो बकरी दिन भर घास खाती रही। दिन भर वो बकरी उस घास को चरती रही। जब थक जाती थी, बैठ जाती थी, उठ करके फिर खाना शुरू कर देती थी। संध्या की समय हो गई, उस बकरी का घास खा खा करके पेट फूल गया। उस व्यक्ति ने सोचा कि बकरी अब संतुष्ट हो गई है, अब मैं इसको उस धनी व्यक्ति के पास ले चलता हूँ। जैसे वो व्यक्ति धनी व्यक्ति के पास आया और उसने कहा, सेठ जी आपकी बकरी पूर्ण रूप से संतुष्ट हो चुकी है, इसको मैंने पूरा दिन इसकी बहुत सेवा की। और धनी सेठ ने कहा ठीक है, अगर आपने सेवा की तो मैं अभी परीक्षा ले लेता हूँ इसकी। तो धनी सेठ ने थोड़ा घास मंगवाया और जैसे बकरी के सामने किया, बकरी ने फिर खाना शुरू कर दिया। तो सेठ बोले कि ये तो भूखी है, इसने तो कुछ खाया नहीं, तुम फेल। फिर कभी एक दूसरा व्यक्ति आया, उसे वो धनी सेठ से उस बकरी को ले गया, उसने भी ले जा करके उस बकरी को कहीं पहाड़ों में ले जा करके उसने पूरा दिन घास खिलाया, पूरा दिन घास खिलाया। लेकिन बकरी जब शाम को आती थी, वो धनी सेठ जैसे ही घास आगे करते थे, वो बकरी फिर घास खाना शुरू कर देती थी। धनी सेठ बोलता है तो भूखी है। कई प्रकार के व्यक्ति आए और उस बकरी को इधर उधर ले गए, दिन भर खिलाया, लेकिन जैसे ही बकरी शाम को आती थी, धनी सेठ घास आगे करता था, वो बकरी खाना शुरू कर देती थी। अब एक बुद्धिमान व्यक्ति था, उस बुद्धिमान व्यक्ति ने कहा, सेठ जी अपनी बकरी को मुझे दीजिए। उसने कहा भैया बहुत सारे लोग दिन भर आए और उन्होंने बड़ा प्रयास किया, ये शर्त कोई पूरी नहीं कर सकता, इसलिए आप छोड़ो। उसने कहा नहीं सेठ जी, मुझे आपने बाकियों को अवसर दिया है, मुझे भी अवसर दीजिए। वो बुद्धिमान व्यक्ति उस बकरी को ले गया और ले जा कर के बिल्कुल घास के बीच, हरे मुलायम घास के बीच वो बकरी को बांध दिया। और बकरी को बांधने के बाद हाथ में एक डंडा ले लिया और डंडा लेकर के खड़ा हो गया। अब जैसे ही बकरी घास में मुंह डालती थी, वो जोर से बकरी को डंडा मारता था, बकरी फिर सीधी खड़ी हो जाती थी। जैसे ही बकरी घास में मुंह डालने लगती, थोड़ी देर के बाद फिर वो डंडा मारता था, बकरी फिर अपने मुंह उठा लेती थी। थोड़ी देर के बाद बकरी को जब दर्द कम हो जाती थी, फिर वो घास में मुंह मारती, वो भी डंडा मारता था। आप समझो पूरा दिन ही प्रैक्टिस चलती रही। और कुछ समय के बाद फिर बकरी ने सोचा कि अब तो डंडा ही खाना पड़ेगा, अच्छा है मैं घास में मुंह ही ना डालूं। उसने घास में मुंह डालना ही बंद कर दिया, बैठ गई। और बेचारी दिन में कई डंडे खा चुकी थी। शाम को आई राजा के पास, उस धनी सेठ के पास। उस व्यक्ति ने कहा, सेठ जी ये आपकी बकरी। बोले भैया देखो पहले भी फेल हो चुके हैं बहुत सारे लोग। बोले हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप इसकी परीक्षा लीजिए, मैंने इसको इतना दिन भर खिलाया है, इतना दिन भर खिलाया है, ये तो बिल्कुल बिल्कुल नहीं खाएगी। कमाल है। वो धनी सेठ बेचारा थोड़ा सा घास लेकर के बकरी के सामने किया, तो बकरी ने दिन भर डंडे इतने खाए थे, वो तो जैसे घास में डालती डंडा पड़ता था उसको जैसे उसने देखा घास, उसने मुंह पीछे घुमा लिया, क्योंकि उसको पता था कि फिर घास में डालूंगी तो डंडा जोर से पड़ेगा। बकरी ने मुंह घुमा लिया अपना। जैसे बकरी ने मुंह घुमाया, सेठ बड़ा खुश। उसने कहा भैया तुम इनाम के हकदार हो, तुम्हें जो चाहिए वो तुम्हें इनाम मिलेगा, लेकिन मुझे बताओ तुम्हें इसे खिलाया क्या, ऐसे क्या वस्तु इसे खिला दी? बहुत सारे लोग आए, बहुत लोगों ने इसको बहुत कुछ खिलाया, तब भी इसका पेट नहीं भरता था, तुमने क्या ऐसा खिला दिया कि इसका पेट भर गया? उसने कहा सेठ जी आप इस रहस्य को मत पूछो कि मैंने क्या खिलाया है, जो मेरा इनाम है वो आप मुझे दो। तो कहने का तात्पर्य ये है कि इंद्रियां हैं, इनको आप जितना चारा डालेंगे, जितना दाना डालेंगे, ये कभी संतुष्ट नहीं होंगी। आपको इस भौतिक समाज में, इस भौतिक संसार में भटकाती रहेंगी और आप भटकते रहेंगे, और भटकते भटकते अंत में वृद्धावस्था आने के बावजूद भी आपको ये इंद्रियां तंग करेंगी, आपको ये मन परेशान करेगा और धीरे धीरे हम मृत्यु की तरफ बढ़ते जाएंगे। तो ये चीज़ भगवान ने अर्जुन को समझाई कि बुद्धिमान व्यक्ति को अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखना चाहिए और इंद्रियों पर नियंत्रण करने के बावजूद ही हम इस कर्म बंधन से छुटकारा पा सकते हैं। नहीं तो ये जो कामनाएं हैं ये हमारे भक्तियों के पथ पर बहुत बड़ी बाधाएं हैं। जब तक इन कामनाओं को हम संभाल के रखेंगे, इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं करेंगे, तो ये कामनाएं हमें परेशान करती रहेंगी और इस भौतिक संसार में हम ऐसे ही भटकते रहेंगे। तो ये संक्षेप में तीसरा अध्याय है भगवद गीता का, कर्मयोग।
कि भगवान ने अर्जुन को समझाया कि किस प्रकार का कर्म करना चाहिए। हमने चर्चा किया कि हम कर्मयोग वास्तविकता में वो है जो शास्त्रों के अनुसार कर्म किया जाता है, उसको हम कर्मयोग बोलते हैं। तो आज भी अगर हम समाज में ऐसे कुछ लोग हैं जो शास्त्रों के अनुसार कार्य करते हैं, इसलिए वो जीवन में आनंदमय हैं, वो जीवन में सुखी हैं। लेकिन जो शास्त्रों के विरुद्ध कार्य करते हैं उन्हें जीवन में कभी भी सुख और शांति प्राप्त नहीं हो सकती। तो इस संक्षेप में भगवद गीता का तीसरा अध्याय है। कल हम चौथे अध्याय का वर्णन करेंगे। हरे कृष्ण।
गीता मैराथन इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से। 27 दिसंबर तक।